नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Buxar Khabar. डेली newsbulletin में आपका स्वागत है। इसके मुख्य प्रायोजक हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता, यमुना चौक बक्सर। नजर डालते हैं बुलेटिन की प्रमुख सुर्खियों पर। उनतीस को मनेगी बकरीद, डीएम ने पदाधिकारियों संघ की बैठक। आरपीएफ ने पाँच मोबाइल चोरों को दबोचा, पाँच फोन भी बरामद। संघमित्रा का फेल हुआ इंजन, ढाई घंटे तक ठप रहा डाउन लाइन का परिचालन। नए पुल की उखड़ी पीच, मीडिया में खबर को लेकर मची जीच। बियाडा की जमीन पर खेल मैदान बनाने के लिए धरना, विधायक भी शामिल। आज होगा इटाढ़ी एवं डुमरांव में नवनिर्वाचित प्रतिनिधियों का शपथ ग्रहण। चौसा युद्ध के चार सौ चौरासी वर्ष पूरे, पौधारोपण, फुटबॉल मैच का आयोजन। गली में सीढ़ी बनाने वालों पर चला बुलडोजर, एक को जारी हुआ नोटिस। खबरें विस्तार से के प्रायोजक हैं कामधेनु नेक्स, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर। अब खबरों की चर्चा विस्तार से। उनतीस जून को बकरीद मनाई जाएगी। इसको लेकर बीते दिन मंगलवार को जिलाधिकारी अंशुल अग्रवाल ने पुलिस पदाधिकारियों एवं ड्यूटी के लिए प्रतिनियुक्त दंडाधिकारियों के साथ आवश्यक बैठक की, उन्हें जरूरी निर्देश दिए। वहीं अनुमंडल स्तर पर भी डुमरांव में शांति समिति के सदस्यों की बैठक हुई, जिसे डुमरांव के एसडीएम कुमार पंकज ने संबोधित किया, सभी लोगों से सलाह ली और बकरीद के दौरान शांतिपूर्वक त्यौहार कैसे मने, इस पर बृहद चर्चा की गई। बुलेटिन की दूसरी सुर्खी है, आरपीएफ की टीम ने पाँच मोबाइल चोरों को पाँच फोन के साथ सोमवार की रात गिरफ्तार किया। हुआ कुछ यूं कि प्लेटफॉर्म संख्या दो तीन पर दो युवक टहल रहे थे। पुलिस ने उन्हें रोका तो एक भागने में सफल रहा, दूसरा पकड़ा गया, उसका नाम चंदन राम था। हालांकि उसकी निशानदेही पर सोनू कुमार भी पकड़ा गया। दोनों बोक्सा गांव के रहने वाले थे। आरपीएफ इंस्पेक्टर ने इस बारे में विस्तृत जानकारी दी। कुल पांच लोग इस मामले में गिरफ्तार हुए हैं।
हमारा एक महीने का स्पेशल ड्राइव चल रहा है जिसमें हमको जो भी असामाजिक तत्व हैं उन पर विशेष निगरानी रखनी है। आज प्लेटफॉर्म नंबर दो तीन पे साढ़े चार बजे के आसपास दो संदिग्ध व्यक्ति जो है वो हमें नज़र आए सीसीटीवी के माध्यम से। जब हम उनके करीब पहुंचने लगे और उनको जब हमने रुकने वो चल रहे थे तो उनको जब रुकने के लिए कहा तो उसमें जो है वो एक दोनों वो दोनों भागने लगे। दोनों भागने लगे उसी क्रम में एक को तो हमने दबोच लिया, दूसरा जो है वो भागने में कामयाब रहा।
उस ये संयुक्त अभियान था, इसमें जीआरपी और आरपीएफ दोनों प्लेटफॉर्म गश्त पे थे। तो जो पकड़ाया हुआ व्यक्ति था उसको जब जमा तलाशी लिया गया तो उसके पास से एक चोरी का मोबाइल मिला, जो उसने स्वीकार किया कि उसने किसी यात्री से चोरी किया है। तो उसी की निशानदेही पे हम उसके जब गांव पहुंचे तो जो दूसरा भागा हुआ व्यक्ति था वो भी एक चोरित मोबाइल के साथ पकड़ा गया। और इन दोनों की निशानदेही पे इन्होंने बताया कि हमने पूर्व में भी कई दफ़ा मोबाइल चोरी करके अपने गांव के लोगों को आगे बेचने के लिए उनको बेचा है। तो उन दोनों की निशानदेही पे जब उन तीनों के घर दबिश डाली गई, उन तीन में से दो बोक्सा गांव के थे और एक सुरौंधा गांव के थे। उन तीनों के घर जब हम गए तो वो तीनों जो थे वो चोरित मोबाइल के साथ।
बुलेटिन की तीसरी सुर्खी है, संघमित्रा एक्सप्रेस का इंजन बीते दिन मंगलवार को बिहिया स्टेशन के समीप फेल हो गया। यह वाकया दस बज के इक्यावन मिनट के आसपास हुआ, लेकिन इस वजह से लगभग आधा दर्जन से अधिक ट्रेनें डाउन लाइन पर जहां तहां खड़ी रहीं। यात्री परेशान हुए सो अलग, डाउन लाइन का परिचालन ही पूरी तरह ठप हो गया। मालगाड़ी के इंजन के सहारे इस ट्रेन को आगे रवाना किया गया। तब ढाई घंटे बाद डाउन लाइन का परिचालन शुरू हुआ। सूचना के अनुसार मगध टोरीगंज में, गांधीधाम एक्सप्रेस डुमरांव में, पटना मेमू सवारी गाड़ी बक्सर में, लोकमान्य तिलक चौसा, अहमदाबाद बरौनी गहमर में घंटों खड़ी रही। इस वजह से गर्मी में यात्रियों को भारी फजीहत झेलनी पड़ी। बुलेटिन की चौथी सुर्खी है, हाल फिलहाल गंगा पर बने नए सेतु की पीच उखड़ गई है। बीते दिन यह खबर सामने आई तो आज मंगलवार की सुबह सोशल साइट से लेकर नेशनल मीडिया तक में यह खबरें ट्रेंड करने लगी। पुल की पीच क्या हुई, मानो आफत आ गई है। लेकिन जब इस पुल का मुआयना किया गया तो पता चला इससे बड़ी समस्याएं कुछ और भी हैं, जिस पर संबंधित एजेंसी को ध्यान देना चाहिए। हम भी उसकी खबर आपके लिए आज लेकर आएंगे। बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, नवानगर प्रखंड मुख्यालय के सामने बियाडा की जमीन स्थित है। इस जमीन को खेल मैदान बना दिया जाए। इस मांग को लेकर सोमवार के दिन कुछ लोगों ने धरना दिया। उनका साथ देने के लिए डुमरांव के विधायक अजीत कुशवाहा भी पहुंच गए। हालांकि उनकी उपस्थिति से इस खेल में राजनीतिक खेल की बात भी सामने आने लगी है। जैसा कि सूत्रों से ज्ञात हुआ है कि वे इसको लेकर कुछ दिनों पूर्व खेल मंत्री को भी ज्ञापन दे चुके हैं, जिसकी जांच कर ले करने के लिए बीते दिनों बियाडा के उद्योग सचिव संदीप पौंड्रिक भी बक्सर पहुंचे थे। बुलेटिन की छठी सुर्खी है, इटाढ़ी नगर पंचायत एवं डुमरांव नगर परिषद में नवनिर्वाचित प्रतिनिधियों का आज शपथ ग्रहण होना है। 27 जून को यह कार्य इन दोनों मुख्यालयों पर अर्थात प्रखंड मुख्यालय इटाढ़ी एवं डुमरांव नगर परिषद कार्यालय में यह कार्य संपन्न होगा, ऐसी सूचना हमें प्राप्त हुई है। बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है। 25 जून पंद्रह को चौसा में शेरशाह और हुमायूं के बीच युद्ध हुआ था। इसको चार सौ चौरासी वर्ष गुजर चुके हैं। 26 जून को इस मौके पर यहाँ शेरशाह सूरी जन कल्याण संस्थान द्वारा पौधारोपण कराया गया। साथ ही आदर्श उच्च विद्यालय चौसा के परिसर में खेल मैदान में फुटबॉल मैच का आयोजन हुआ, जिसमें गाजीपुर की टीम ने बक्सर की टीम को एक गोल से पराजित किया। यह कार्यक्रम मनोज यादव की पहल पर आयोजित किया गया था। उनकी पत्नी एवं चौसा के मुख्य पार्षद भी इसमें शामिल हुई। बुलेटिन की आठवीं सुर्खी है। कुरान सराय थाना क्षेत्र के कुरान सराय गांव में कुछ लोगों ने गली का ही अतिक्रमण कर लिया है, उसमें सीढ़ियां बना दी है। हालांकि इसको लेकर के स्थानीय व्यक्ति चंद्रमोहन सिंह ने प्रशासन से शिकायत की। जब कार्रवाई नहीं हुई तो मामला हाईकोर्ट तक गया। हाईकोर्ट के निर्देश पर सीओ अंकिता सिंह ने लगभग पाँच छः लोगों की गली में बनी सीढ़ियां तुड़वाई। एक व्यक्ति ने तो घर ही बना लिया है, उसे तत्काल नोटिस थमाया गया है। अब आपके लिए एक छोटी सी सूचना। प्रत्येक रविवार को Buxar Khabar दिव्य दर्शन नाम से एक साप्ताहिक कार्यक्रम प्रस्तुत करता है, जिसमें आप देश के विभिन्न मंदिरों का दर्शन लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आज के बुलेटिन बस इतना ही। आप देख रहे हैं Buxar Khabar. हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।